Hello friends, welcome to my channel TECHNICAL KNOWLEDGE। आज हम सीखेंगे कि कैसे आप GodaddyGodaddy से अपना Domain Name खरीद सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप GodaddyGodaddy पे अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और कैसे आप अपना Domain Name परचेज कर सकते हैं। GodaddyGodaddy एक डोमेन रजिस्ट्रार है जो इंटरनेट पे डोमेन नेम्स को रजिस्टर करने की सर्विस प्रोवाइड करता है। इससे आप अपना खुद का Domain Name परचेज कर सकते हैं और अपनी वेबसाइट या ब्लॉग के लिए उसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको आना है गूगल पे और गूगल पे आपको टाइप करना है GodaddyGodaddy। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है godaddy.com जो डोमेन आ रहा है। उसके बाद आप अपना Domain Name सर्च करेंगे जो आपको अपनी वेबसाइट का नेम चाहिए। उसके बाद सर्च Domain Name पे क्लिक करेंगे। तो जैसे कि देख रहे हैं आप यहाँ पे S N C legal dot com available नहीं है, S N C legal dot in available है। तो ये नेम मुझे नहीं मिल सकता, तो ये इन वाला मैं चूज़ कर रहा हूँ। मेक it yours पे क्लिक करें आप। उसके बाद कंटिन्यू टू कार्ट का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे start your website for free free लिखा है, तो आप इसको सेलेक्ट रहने दें because ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई चार्जेस नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको कह रहा है प्रोफेशनल ईमेल आईडी अगर आपको चाहिए तो आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा प्रोफेशनल ईमेल पे, अदरवाइज आप नो thanks पे क्लिक कर सकते हैं। तो मुझे अभी प्रोफेशनल ईमेल आईडी चाहिए तो मैं प्रोफेशनल ईमेल आईडी पे क्लिक करूँगा। उसके बाद कंटिन्यू टू कार्ट पे क्लिक करना है। Then friends आपको यहाँ पे आ, अपना ईयर सेलेक्ट करना है, कितने ईयर्स के लिए आपको ये चाहिए। तो यहाँ पे ऑलरेडी थ्री इयर्स सेलेक्टेड है, मैं वन ईयर के लिए चाहिए मुझे, तो फ़िलहाल मैं ये वन ईयर के लिए सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आपको ये प्रोफेशनल ईमेल आईडी का ऑप्शन आ रहा है, ये इस पर भी मैं ट्वेल्व मंथ सेलेक्ट करूँगा, यानी कि एक साल। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आपको ये नहीं चाहिए, पहले आपने सेलेक्ट कर दिया तो आप यहाँ से भी डिलीट कर सकते हैं, because मुझे भी ये चाहिए तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। Then आपको यहाँ पे I am ready to pay पे क्लिक करना है। सो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहे हैं साइन अप करने के। आप फेसबुक के थ्रू भी कर सकते हैं, गूगल के थ्रू भी कर सकते हैं, या फिर अपनी ईमेल आईडी के थ्रू भी कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं ईमेल आईडी के थ्रू यहाँ पे साइन अप करूँगा। यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है। फ्रेंड्स ये ईमेल आईडी एक्टिव होनी चाहिए। Then उसके बाद फ्रेंड्स आपको यूज़र नेम पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी ईमेल आईडी ही आपका यूज़र नेम बन जाएगा।
देन आपको पासवर्ड सेलेक्ट करना है। यहाँ पे अपना पासवर्ड यहाँ पे टाइप करिए जो आप इस GoDaddy के अकाउंट में क्रिएट करना चाहते हैं। देन आपको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे बिलिंग इन्फॉर्मेशन में डिटेल्स फिल करनी है। सबसे पहले आप अपनी कंट्री सेलेक्ट करिए, जो कि मेरे केस में इंडिया है, तो मैं इंडिया सेलेक्ट कर देता हूँ। देन आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है यहाँ पे। देन आपको अपना लास्ट नेम, उसके बाद अपना मोबाइल नंबर आपको मेंशन करना है यहाँ पे। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको व्हाट्सएप पे रिन्यूअल और स्पेशल ऑफर से रिलेटेड ऑफर चाहिए, नोटिफिकेशन चाहिए, तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। देन आपको यहाँ पे एड्रेस मेंशन करना है पूरा पिन कोड के साथ। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे पेमेंट मेथड चूज़ करना है। आप UPI, credit card, net banking, debit card के थ्रू कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर रहा हूँ। अगर आपको यूपीआई से करना है यूपीआई से कर सकते हैं। फिलहाल मुझे क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करनी है तो मैं क्रेडिट कार्ड चूज़ करूँगा। देन आपको यहाँ सेव पेमेंट एंड टोकनाइज पे क्लिक करना है। देन आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे, कंटिन्यू परचेज पे क्लिक करेंगे हम। देन यहाँ फ्रेंड्स आपको ओटीपी एंटर करना है जो आपके मोबाइल नंबर पे आएगा, जो कि जिस जिस कार्ड से आप पेमेंट कर रहे हैं। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको सबमिट करना है। जैसे कि देख सकते हैं आप यहाँ पे हमारी पेमेंट हो चुकी है और हमारा जो डोमेन है वो हमारे इस अकाउंट से लिंक हो चुका है, यानी कि जो हमने अभी ईमेल आईडी जिससे अपना अकाउंट क्रिएट किया था। देन आपको जाना है गो टू माय अकाउंट. उसके बाद आपको क्लिक करना है मैनेज ऑल पे। उसके बाद फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ हमारा Domain Name आ चुका है S N C legal dot in. तो ये था GoDaddy से Domain Name परचेज़ करने का प्रोसेस। अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। सो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें and thank you so much for watching the video. Have a nice day.